ब्रेकिंग न्यूज़ जी आपको बता दें कि pegasus जासूसी मामले में सुप्रीम कोर्ट का अहम आदेश आ गया है। इसमें कहा गया है कि pegasus जासूसी मामले की जांच Expert Committee करेगी। इसे आठ हफ्ते में रिपोर्ट देनी होगी। बता दें कि कोर्ट में दायर याचिकाओं में स्वतंत्र जांच की मांग की गई थी। Chief justice N V Ramana, justice Suryakant और जस्टिस हिमा कोहली की बेंच ने इस पर फैसला सुनाया। कोर्ट ने कहा कि लोगों की विवेकहीन जासूसी बिल्कुल मंजूर नहीं है। अब सुप्रीम कोर्ट ने retired justice R V Ravindran की अगुवाई में कमेटी का गठन किया है। जस्टिस रविंद्रन के साथ आलोक जोशी और संदीप ओबेरॉय इस कमेटी का हिस्सा होंगे। Expert Committee में साइबर सुरक्षा, फॉरेंसिक एक्सपर्ट, आईटी और तकनीकी विशेषज्ञों से जुड़े होंगे। जी हाँ, आपको बतला दें कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि निजता के उल्लंघन की जांच होनी चाहिए। कोर्ट ने कहा कि मामले में केंद्र सरकार का कोई साफ स्टैंड नहीं था। कोर्ट ने कहा कि निजता के उल्लंघन की जांच होनी चाहिए। बेंच ने तेरह सितंबर को मामले पर अपना फैसला सुरक्षित रखते हुए कहा था कि वह केवल यह जानना चाहती है कि क्या केंद्र ने नागरिक की कथित जासूसी के लिए अवैध तरीके से pegasus सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया है या नहीं। कोर्ट ने यह भी कहा कि जासूसी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और प्रहरी के रूप में प्रेस की भूमिका पर गलत प्रभाव डाल सकती है। कहा गया है कि एजेंसियों द्वारा एकत्र की गई जानकारी आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई में बेहद जरूरी होती है, लेकिन निजता के अधिकार में सभी तभी हस्तक्षेप हो सकता है जब राष्ट्रीय हितों की सुरक्षा के लिए यह बहुत जरूरी हो। pegasus केस की सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी करी है। केंद्र का कहना था कि यह सार्वजनिक चर्चा का विषय नहीं है और ना ही यह राष्ट्रीय सुरक्षा के हित में है। बता दें कि pegasus जासूसी मामले में निष्पक्ष जांच के लिए पंद्रह याचिकाएं दायर की गई थी। ये याचिकाएं वरिष्ठ पत्रकार एन राम, सांसद जॉन ब्रिटास और यशवंत सिन्हा समेत कई लोगों ने दायर की थी। अंतर्राष्ट्रीय मीडिया समूह ने खबर दी थी कि करीब तीन सौ प्रमाणित भारतीय फोन नंबर हैं जो pegasus सॉफ्टवेयर के जरिए जासूसी के संभावित निशाने थे।